हम लोग 2019 में तीन जन्वरी को जब सावित्री भाई फूले पर बात करने के यहां पर इकठा हुए है तो हम यह महसूस कर सकते हैं कि यह कारिप्रम बिना किसी जोखिम के हो रहा है और जब मैं जोखिम कह रहा हूँ तो उसका संदर्व सीधे सावित्री भाई से जूड़ता है जिस विश्व द्याले की इमारतों के बीच यूट फॉर सोसल जेस्टिस जैसे संवठन 2006 से सोसल जेस्टिस की लड़ाई लड़ रहे है इन इमारतों में ही जिनकी बुनियाद इसलिए रखी गई थी कि जो मुल्क दरसल एक मुल्क था ही नहीं बाबा साहब ने जब संविधान के रूप में इसे एक मुकमल मुल्क बनने का दस्तावेच तयार किया उसके बाब दरसल इसे एक मुल्क बनना था लेकिन उसमें जो अडचने थी वो हमारे समाज की थी बौधिक तक्के की थी और उस मुकमल मुल्क बनने की प्रक्रिया में जो बुनियाद का काम करना था जिन कुछ संस्थानों उनमें व्रिश्वित्याले सबसे प्रमोग थे यही से पीड़ियां तयार करना था ऐसी पीड़ियां जो अपने अतीत को जाने अपनी अडिन्टी से जुड़ें और उस जुडाव के बाद ये महसूस करें कि अब तक का इतिहास कोई बहुत सुनाहरा इतिहास नहीं रहा है सोने की चिड़िया जैसा थोपा गया विशेशण दरसल इस मुल्क में सबके लिए लागु नहीं होता ये मुल्क सबके लिए सोने की चिड़िया नहीं था सम्विधान बनने के बार जो नड़ाई गौतम भुद्ध से शुरू हुई थी जिसका एक चरण पूरा होता है बाबा साब मिटकर के सम्विधान तर उसके बार ही तो इसे मुकमन मुल्ग बनना थी और उसकी बुनियाद रची लई की थी विश्रुद्यालियों के जर्मा कि वो अपनी पीड़ियों को समझाएंगे एक ऐसी पीड़ी तयार करेंगे जो अपने समाज को जानेगी और जहां वो मुल्क नहीं बना था सब के लिए वैसा मुल्क बनाएंगे लेकिन दिल्चस्प है कि जिन संस्थानों के उपर जिम्मेदारी थी एक मुल्क को मुकमल मुल्क बनाएंगे वे ही संस्थाएं उन ही रूडियों का शिकार रही जिनके खिलाव नहीं बना और उनमें सबसे बड़ी रूड़ी की सामाजी कर न्याय की और 1990 तक इन संस्थानों की दहलीज देश के बहु संख्यक दले, पिछडे, आदिवासी, अल्कसंख्यक और महिलाएं इस दहलीज तक मुकमल रूप से नहीं आपा रहे इस तबके से जो थोड़े से लोग आये रहे होंगे और अगर होते तो आज सावित्री भाई फूले पर कारिक्रम इतने छोटी सी जगर पर तो नहीं आयोजेत हो सकता था इसके लिए कम से कम कॉन्फरेंस सेंटर में हजारों लोग होते तब हम मानते हैं कि हाँ ये विश्वत्याले है वैसे विश्वत्याले हैं जैसा बनाने का ख्वाफ सावित्री भाई फूले से लेकर के बाबा साथ तक ने देखा क्यों थोड़े से लोग है क्यों ये थोड़ा से एक छोटा सा समूँ जिसे छोटा किवली सब्स में कह रहा हूं वो काम बहुत बड़े करना है लेकिन उसने पहल की तब सवाल ये पूछा जाना चाहिए कि वो 1990 के पहले कौन सी ताकते थी जो इन सेकुलर डेमोक्रिटिक इंस्टिटूशन में ही दलिक पिशड़े आदिवासी अल्पसंद के प्रमहिलाओं के लिए जगे नहीं बना जाएंगे कि हमने कबूल तो कर लिया था सम्विधान लेकिन हमने उस सम्विधान की जो चीखना थी जो संकल्पना थी उसे नहीं कबूल लगी और अगर कबूलते तो राश्ट के निर्माता नायकों की सूची में ये नाम दर्ज होता जो कुन नाम नहोता आज आप देखिए अप्चालिताय में भाईया है कि हम सामित्र भाई फूले को नमन करें जबकि जिस पर बात करनी है उसी के लिए विशुल दैलेता है आँए सोसल जश्टिस किसी विस्तर पे नहीं इस भूमिकार के साथ मैं कुछ पातें विशर पर रखूंगा जो विशर यहां पर रखा गया है कि बेशक हमारा रास्ता बहुत मुश्किल भरा है उमीद कते ही नहीं कर रहा हूं कि इस समूम में जितने लोग बैठे हैं यह उस तबके से तालुक रखते होंगे जिस तबके के लिए जिस तबके से सावित्री भाई फूले आए इस हौल में बैठे हुए लोग उनके विशारों में कुछ ऐसा है जिसकी जरूरत आज भी इस मुल्क को है और वो यही है कि इस वर्शुद्याले को ऐसा बनाया जाया जो सबके लिए सहेज हुए सावित्री भाई फूले का जीवन मतलब अब दूसरी बात मैं यहीं से विशार पराता हूं कुछ सिक्षा से हम जुड़े हुए क्या हमारे सिल्बस जैसे होने चाहिए वैसे है क्या उस सिल्बस में राष्ट निर्माता नायकों नायकाओं की सूची में यह नाम कहां है यह हैं यह हैं ही नहीं क्योंकि राष्ट को बनाने का ठीका तो कुछ जातियों के लोगों नहीं रखाता है और उन जातियों में भी ताकतवर लोगों है इसलिए इतिहास हमेशा लिखा जाता है सत्ता के द्वार, ताकतवर लोगों के द्वार वो इतिहास तो लिखा ही नहीं गया, वो अभी तक नहीं लिखा गया है जो वाकई इतिहास हो वरना किस बात का जिक्र जिस देश का बच्चा बच्चा जानता है कि लाओ वादु शास्त्री तैर करके स्कूल जाते थे क्या उस मुल्क का बच्चा बच्चा जानता है कि लड़कियों के लिए विद्याले खोलने की कोशिश में सावित्री भाई फूले को दो साड़ी लेकर के जाना पड़ता था उनके उपर पथर बरसाय जाती थी मैला गिराय जाता था बाकी सामाजिक बंचनाय तो कल्पना नहीं कर सकते उस मुल्क में आज भी हमने अपनी पीडियों को ये सिक्षा नहीं दी है कि दरसल तुमारे राष्ट के नायत ये लोग हैं जिन्होंने सिक्षा का दरवाजा खोला अब वो तो आती थी पिछड़ी जाती से तो वो बनाती है अपनी विश्डियाले या विद्याले स्कूल कि उसमें किवल लड़कियां पढ़ेंगे वो भी पिछड़ी जाती कि क्या उन्होंने ऐसा किया उन्होंने कहा हम उनके लिए सिक्षा का दरवाजा खोल रहे हैं जिनके लिए सिक्षा वंचित थी कौन अपनी अइडेंट्टी से उन्हें जोडता है क्या वाकई कबूल किया इस देश में नहीं किया कबूल करते तो 2017-2018 तक जाकर के ये किताब नहीं आती कितना लिखा है सावित्री वाइफूले ने उनका जीवन कैसा है उनके जीवन परिचे में क्या बाते थी क्या संघर्ष किया उन्होंने कितनी कविताएं लिखी हैं कितने लेट लिखे हैं कितने पत्र लिखे हैं गांधी जी ने किस-किस को पत्र लिखा पूरा मुल्क जाने नहीं देश भर के विश्रुद्यालियों में तलग के एक किताब मिले जो अभी 2015-16 में आई और यह भी मुकम्मल नहीं है यह तो पहली कोशिश है मैं हिंदी की बात कर रहा हूँ उनका काम तो उनकी मूल भाषा में था तब यह सवाल पूछा जाना चाहिए कि विश्वद्यालियों के जब टैक्स्टबूक ही नहीं है तो आप कल्पना करिये कि विश्वद्यालियों के पाठिकर में कभी ने पढ़ाए जाएगा क्या यह मुल्क के पाठिकर में नहीं है ना इनकी मुकमल जीवनी है ना इनका कोई दस्तावेज है बेशक 2014 में जो निजाम बनता है मुलक का उसने अपनी जीवनी लिखवा ली बाल नरेंदर के नाम से और वो सिलिवस तक में लगी उनके विचार के लोगों ने दिन दियाल उपाद्याय की जीवनिया हर सरकारी सेक्षडिक संस्थान में रखना कंपलसरी ये क्या उस विचार में नहीं आते एकार मानोता वाग और दूसरी तरफ लड़कियों के लिए विद्याल है चुनना होगा तो इस मुलक को क्या चुनना है इसे तेह करना है तो पहली बात जो मैं कहना चाह रहा हूँ कि आज भी हम बेशक खुश हो ले कि बिना किसी जोखिम के हम यहां बैठे है हमारे उपर कोई हमला नहीं होने वाला है हमारे उपर कोई आरोप नहीं लगाने वाला क्योंकि आज वो जान गए है कि इस मुलक ने सावित्री भाई फूले को कबूल नहीं किया लेकिन जिनके लिए सावित्री भाई फूले ने लड़ाई लड़ी थी वे पीड़ी सजग होकर कि अब विश्व द्यालियों की दहलीज पर आगर है और अब हुआ आपके इस दहलीज पर पूरी दमदारी से ऐसे कोश्टर लगाएगी और विशे रहेगी कि सावित्री भाई फूले का सपनों का भारू यह बहुत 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 होगा लेकिन यह लड़ाई अब है शुरू हुई आप इस पर देश के पराथे क्रमों पर नज़र रखनी है पर देश के स्ट्लीपे पूरा प्रिया है उस पूरे प्रोसेस में ये लोग नहीं है, अब इस पीड़ी के उपर जिम्मेदारी है, कि वो अपने साथ की पीड़ी को भी सचेत करे, जो शायर मंदिर बनवाने वाले आंदोलों में कहीं गुम होने के लिए बेताब है, उसे पकड़ करके कहे, कि ये स्कूलों की हमें बिना किसी हिचक से जो निररता यूद फर सोसल जश्टिस दिखा रहा है, कलपना करिए कि चाय की दुगानों पर, किसी फ्रेंड सर्किल में, किसी भी तरह की अनौपचारी जिन्हों पर, क्या सावित्री भाई फूलों पर आज भी कोई बहस हुई क्या, आज आपने दिन भर पहस सुनी क्या, अपनी मित्रता सूची में कहीं देखा क्या, लेकिन उसके बाद, जब हम निकलें यहां से, तो हमें ये पता हो, कि उन लोगों के उपर तो इतने जोखियं थे, कि आप इस किताब की जीवनी पढ़िएगा, तमाम बाते तो मैं छोड़ रहा हूं, आप जीवनी पढ़िएगा, और कल्पना करिया कि हमारे उपर तो कोई जोखी में नहीं, हम इसी विश्वद्याले में 2006 से Youth for Social Justice नारा लगा रहा है, पिछले 4 साल से हम लोग नारा लगा रहा है, जै भीम, जै विरसा, जै सावित्ति, जै मंदर, और हमारे उपर हमले करने की सिती अब उनकी नहीं है, क्योंकि उनको जितना हमला करना तक कर चुके, सैकड़ों साल तक किया, हजारों साल तक किया, लेकिन आप कितना तिन तक किसी को दबा पाते, और वो आज दो कदम पीछे हैं, और आपके उपर ये मौका है, ये जिम्मेदारी है, कि इस बहसों को इ नहीं बना क्या होगा, वहां बैठ करके चर्चा होनी चाहिए, कि यह जो तुम स्कूल जा रहे हो, तुमारे मुक्ती का रास्ता सावित्री बैफूले जैसे लोगों ने खोला था और कब एक छोटी सी कविता मैं सावित्री बैफूले की आपसे साजा करता हूँ और भी वक्ता है, जो बाते रह जाएंगी ये लोग बोलेंगे, मैं कुछ-कुछ बिंदूओं पर इशारा बस कर रहा हूँ अज्ञानता एक ही दुश्मन अपना खदेर दे उसे हम सब मिलकर उससे ज्यादा खतरनाग नकोई खोजो-खोजो मन के भीतर जहाको ये मूल रचना से हिंदी तरजुमा किया गया है एक ही दुश्मन अपना खदेर दे उसे हम सब मिलकर उससे ज्यादा खतरनाग नकोई खोजो-खोजो मन के भीतर जहाको बताओ तो नहीं पता कौन है दुश्मन क्या तुमने प्रयास किया क्या तुम्हारा प्रयास विफल हुआ क्या तुमने खुद ही मान ली हाद चलो चलो मैं बताती है उस दुष्ट खतरनाथ दुश्मन की पहचान ध्यान से सुनो उस दुश्मन का नाम उस दुश्मन को कहते हैं अध्यान चलो पकड़ो अध्यान को पकड़ कर इस दुश्मन की करो ठुकाई करो इतनी पिटाई कि फिर वापस न आए मार कर इसको दूर भगाओ चलाए न ये अपनी कोई चतुराई आओ मिलकर अध्यानता को दूर भगाई कोईदा की तर्ज पर ये थोड़ी कमजोर कविता है लेकिन क्या हिंद्री साहिट की त्यास में कमजोर कविता है नहीं पढ़ाई या कि क्या अरे उस मुल्क में जिस मुल्क को सिक्षब दिवस मनाने के लिए एक ऐसे व्यक्टी को चुनना पड़ा जिसकी थिसस तक चौरी के आरोप में जिस ुल्क में ज्यान की देवी एक मिधखी चरित्र है जिनका कोई existence ही नहीं है कब पैदा उनका देश का लहा उस मुल्क में ज्यान की देवी का ये अपमान अब भी हो रहा है और इसके खिलाब हमें लड़ना होगा ये आज के हमारे समय की जर्बूर दूसरी बात आप जीवनी पढ़ें जब इस पूरी किताब को जब सुरेन जी का फोन आया कि आपको बोलना है दरसल उन विश्यों पर बोलना सबसे मुश्किल होता है जिन विश्यों के अभी भी आप अधेता ही है तो इसलिए मैं बिना किसी अब मैं कुर्सी पर उधर हूँ यही मान के चलिए जो मैंने पढ़ा जो समझा वही साजा कर रहा हूँ जीवनी मैंने पढ़ी फिर से दो देने इस किताब को पढ़ा आप विश्वास नहीं करेंगे इस जीवनी ने मुझे आगे पढ़ने के लिए कई बार रोका और तब मैं फिर से वापस आ रहा हूँ कि जो जोखिम सावित्री भाई फूले जैसे लोगों ने उठाया घर से निकाल दिया पूरे समाज में तिरसकार मिला सबसे लड़ते रहे और लड़ने के बाद एक जन्वरी 1848 को पहला स्कूल खोला था और स्कूल खोलने के समय भी क्या वो स्विकार कर लिया गया क्या वो हमला तब भी जाने गा और नीजे जीवन जब आप पढ़ेंगे तो आप विश्वास करेंगे एक छोटा सा वाक्या इनके जिन्नी में जुड़ा हुआ है कि वो जोतिपा फूले को पत्र लिखती है और पत्र में ये दर्ज कर रहे हैं कि एक बड़ा खतरनाग भयावव वाक्या आमारे गाउं में हुआ है एक लड़की जिसके साथ एक पुजारी ने धोखा दे करके बलातकार कर दिया पूरा गाउं उस लड़की के उपर हमला कर रहा और उसको मारता है और उसको देश गाउं से निकाल दिया और जिस समय वो पीट रहे थे वो लिखती है कि मैं बदल से गुजर रही थी और दोड़के जा करके सामने कःड़ी हो जाती हूँ बेश बचाती हूँ वो दोनों आकर के मेरे पेरों पर गिर जाते हैं कि आप न रहते तो ये हमें माड़ है यानि ऐसा नहीं है कि इस वरतमान नजाम के आने के आने के बाद आदी मॉब लिंचिंग शुरू होई, अरे मॉब लिंचिंग तो इस मुल्क के गलतों, पिछड़ों, आदिवासियों की सदियों से होती ही रही, और वो मॉब लिंचिंग का केस यहां पर देखता है, और तब वो पत्र लिखती हैं कि हमने चुक्के से तुम्हारा एड्रेस ने दिया है, तो मैंने रहने के लिए ठिकाना दे देना, ये थी सावित्री भाइफूले, हम तो किवल ये जानते हैं, अब जो जानना शुरू की हैं, तो एक विद्याले के नाते जानते हैं, जो कि सबसे पुनिया दीजरूत, दूसरा वाक्या उसी सब्यका है, कि 4-6 महिल जो दलित घरों की थी, वो समण महिलाओं के सामने जो कुए की जगत पर खड़ी हैं, उनसे कह रही हैं कि हमें पीने के लिए पानी देतो, वो रो रही हैं, वो पानी मांग रही हैं, यानि एक प्राकृतिक संपदा, यानि मनोश्य होने के नाते इस प्रकृति पर जितना हक सबका है उतना उनका भी था, लेकिन उस पानी और उस महिला के बीच अगर कोई चीज एक ब्यवधान बनके खड़ी थी, तो वो क्या थी, वो जाती थी, क्योंकि पानी लेकर के जो कज़ा जमाय हुए महिलाएं हस रही थी, वो भी आइडेंटी में महिला थी, लेकिन उनने पानी नहीं दिया, और तब सावित्री भै फूले लेती हैं, कि मैंने उन सब को बुलाया, और अपने घर ले जाकर, एक छोटा सा उनके घर के भीतर तालाब बना था, उन्होंने का ये तालाब आई से तुम्हारा है, जितना चाय उतना पानी ले, कल्पना करिए, ये लोग भारत राष्ट के निर्माताओं में कहीं हैं नहीं, राष्ट किसने बनाया, ये आप तैक करिए, तीसरी बात, कि आज भी, सावित्री भै फूले, या इस तरह के जितनी भी कोशिशे होई हैं, उन कोशिशों को इसलिए रिकरगनाईज नहीं किया गया, क्योंकि उन के ज्यादा कोशिश इस बात पे होई, सब को पता था है, कि स्कूल खोला है, छुटी सी इमारत है, इमारत गिर जाएगी, उसमें पढ़ने वाले बच्चे शायद इसी समाज में आएंगे, तो भूल जाएंगे उसके लिए किसने विद्याले खोला, लेकिन एक ऐसी चीज ह जिसकी निव हो रख रहे हैं, जिसकी बुनियाद रच रहे हैं, जो कभी मरे गी नहीं, वो था विचार कि लड़कियां भी इस मुल्क में पढ़ेंगी, और वो आपके साथ कंदे से कंदा मिला कर लडएंगी, और वो विचार जिन्दा है, उसमेरे मात यां याँद नहीं पता वो इस्कूल की इमारत आज कहा है, नहीं पता कि उनके श्कूल के सुरुआती बच्चे कौन थे, वो लड़कियां कौन थे, लेकिन वो विचार आज हमारे बीच में है, इसलिए जो तब उनके खिलाफ खड़े थे, उनके नाम बदल गए, उनकी पहचान बदल हम क्या हम भी पॉप लिंचिंग करेंगे, नहीं, हम फिर से ऐसी किताबों को पढ़ेंगे, और जब कारिक्टम में जाएंगे, तो आपको ये अच्छा लगा कि फूर्णों का गुल्दस्ता जो कल मुर्जा जाता, वो नहीं मिला, ये विचार मिला है, जो हमें करेंगे, इ यहां से बाद शुरू की थी, कि फिर से सोचिए कि सतर साल इस आजाद मुल्क ने सम्विधान को लाभू करने के लिए दिया, लेकिन आज भी जब उसके सैक्षणिक संस्थानों में भी कोई सामाजिक समरस्ता, समरस्ता तो बहुत खतरनात सब्दे, इससे बचके रहें, अ हम समरस्त रहेंगे, एक साथ रहेंगे, लेकिन तुम्हारा हग तुम्हें कभी ने दे, इसलिए सबसे खतरनात विचार समाजिक समरस्ता, हमें समाजिक न्याय की बात करने, कि हमारा हग जिस पर है, हमारे जल जंगल जमीन, हमारे ज्यान के प्रतिष्ठान, वो हमें अपनी काविलियत से लोहा ले लेंगे, तब हम ये सूचना होगा, कि इस मुल्क को बनाने के रास्ते अभी वही दो है, जिसमें अकादमिक संस्थानों के ऊपर बहुत बड़ी जिम्मेल आ रही है, मैं अपनी कक्षाओं में जब भी आज मेरी कक्षा थी, और आज तीन अलग अलग बहच में करीब 200 बच्चे थे, और मैंने आज भी हाथ उठवाया, कि आज किसी एक शक्सियत का जन्म दिन है क्या, दो चार बच्चे मिले जिन्होंने हाथ उठाया, कहां सावित्री भाई खुले, आप विशास ने करेंगे, दस साल पहले जब शुरू किया था, तो एक भी हाथ ने उठते थे, कुछ चीज़ें तो बदल थे, लेकिन लड़ाई हमें ये लड़नी है, कि सावित्री भाई, खुले के सपनों का भारत, कोई अलग भारत नहीं है, वो इसी भारत को मुकमल बनाने का भारत का सपन है, उस सपन की बुन्याद ये है, कि आप उनकी लिखी हुई चीज़ें सिल्वस तक आने दीजिए, आपके सामने जब वो इंटर्व्यू देने आता है, कोई विद्यार थी, तो आप उसकी जाती मत पूछिए, फिर आप उसकी मेरिट का इक्जाम लिजिए, आप उसकी अडेंटिम मत देखें, ये हमें इस अकड़मिक इ प्राइटाइज किया जा रहा है, और एंटी सोसल जेश्टिस रोष्टर ले आएगा, रोष्टर का मतलब ये है, कि अब दलित, पिछड़े, आदिवासी, अल्पसंख्यत और महिलाएं, ये लोग अब शुद्यारों में से इच्छत नहीं बन पारें, अरे पहले पीड़े तो अपना वजूद बचाने में ही खप गए, हम पहली बेवस्थित पीड़ी हैं, जो मैं अपने पूरे इलाके का पहला वक्ति हूँ, जो दिल्ली विशुद्यारों से प्यच्डी लिया और दिल्ली विशुद्यारों पढ़ा रहा हूँ, और आज तक नोकरी परमानिर न इससे उनको डर है, इसलिए उस पूरे संस्थान को, एकडमिक इस्टिट्यूशन को, प्रामरी स्कूल को तो पहले बरबाद कर दिया और आज आज आप उटे गाउं में जाकर देखिए, कि प्रामरी स्कूल में किनके घरों के पच्चे पढ़ रहा हैं, आप उनके जातिया हमारी लडाई अपने वजूद के साथ सलिबस तक में शामिल के जाने के, हम इंतजार करते रहें कि कोई ओम प्रकाश वालमी की आएगा, तभी जुठन की की जाएगी, आपको पूरे ब्रमान के बचाने की चिंता है, लेकिन आपको अपने घर की महिलाओं की चिंता नहीं ह लग मूव plates के लिए अलग मूवंड करना पड़ा, दलिक जब शाहित ही में आया, समाज में आया हो उसे अलग अधिंटिक के साथ आना पड़ा, ओभी सी आया तो अलग अधिवास ही अधिवाशी आया है तो अलग透 अधिवासी की लडाई को, अभी कंचा इलेया का से निकाल दिया पाटिकरम से कि नफरत फैला रहा है तो हमें इसके खिलाफ लड़ना है कि नफरत तो तुम फैलाते थे बस तुम उसे मानोता कि कलेवर में रख करके सोशर किये हम उसके लिए कह रहे हैं कि सावित्री बाइफूल है हमारे पाटरम है यह लड़ाई लड़नी है और दूसरी लड़ाई यही है कि हम हमारी प्रिड़ी के ओपर वो जिम्मेदारी है क्योंकि हम बहुत थोड़े से लोग है जो यहां तक आए हैं क्योंकि आज भी हमारी उम्र के हमारे ही पहचान लिए हुए लोग आज भी गाउं में अपना वजूद बचाने के लिए दो जून की रोटी के लिए अपना जीवन कुर्बान कर रहे हैं और उनमें से हम थोड़े से लोग जो इस समिनार हॉम में बैट करके बाटचीत कर रहे हैं तो आपके उपर जिम्मेदारी है कि आप इस विचारों की आपको जो यहां से चली थी अब उसे और मजबूत करके गाउं तक ले चलना है तब जाकर के उनके सपनों का भारत बनेगा और तब जाकर के साबित्री भाई फूले का वो खौब पूरा होगा जब उनके स्कूलों में हर पहचान के बच्चे होंगे सिर्चकों में हर पहचान के लोग होंगे और उनके सेलबस में जितनी जगा गाधी और तमाम लोगों को मिलेगी उतनी जगा मेटगर को मिलेगी और मासरसुती की पूजा करने वाले लोग साबित्री भाई फूले को पूजा मत करो हम तू ये भी कहते हैं पूजा मत करो पढ़ने तो दो कि ज्यान की देवी ही बहुत बहुत प्रिया